करनातिक में चुनाव है और देश की भोली वाली जन्ता के साथ जैसे की हिमाचल में कॉंगर्स पार्टी ने छल से सरकार बनाई थी दोके से सरकार बनाई थी उसी तरह कॉंगर्स पार्टी सिंप्ति कार्ड जो खेलना चाहती है कि वो जो है लोगों में जूटा प्रचार प्रसार करेंगे कि लोगतंत्र की हत्या होगी लोगतंत्र को बचाना है भारती जनता पार्टी में ये किया जबके इसमें भारती जनता पार्टी का कोई रोल नहीं है कोई रोल नहीं है ये नियाले का मामला है और बात अब उनकी सदस्यता की रद की है कि सदस्यता रद हुई उनकी और इसमें सुप्रीम कोड की डिलेक्शन है मानिनिये सुप्रीम कोड की डिलेक्शन है कि जैसे ही किसी व्यक्ति को सजा हो वो सांसद हो चाहे भिराई को चाहे सांसद हो चाहे भिराई को जो है रद कर दी जाएगी चाहिए वो किसी भी पार्टी का वो मेंबर के उना हो तो संभीधान के अनुशेत 102 प्लोस बन और लोग जन प्रतिनित अधिनियम उनिस सो कुंजा आठ तीन के तैड जो है राउल गंदी की लोग सब ऐसे सिदस्यता राद दोगी अगर आप वो गंदी जो है उस सजा की स्टे नहीं लेती हैं और दो साल की सजा हो जाती हैं तो वो जो है छे साल तक जो है आयोग्या भुशित किये जाएंगे यनिके आठ बर्स तक जो है वो चुनाब नहीं लड़ सकते अगर उन्होंने उस सजा पर स्टे नहीं लिया अब बात आई कि इसमें और भी सांस्ट हैं कि जिनको जो है जिनकी सदस्यतों जो है इसी नियम के ताय जो है गई थी स्टंबर यूपियस सरकार के एक मंत्री हैं और दूसरे हैं रशीद मुहम्मद हैं कॉंगर्स पार्टी के रशीद मसूद साल 2013 में जो है MBBS सीट गोटाले में उनको दोशी ठड़ाये गया अदात ने और उनकी रज्यसभा की इस दस्यता चलीगी उसी तरह लालू प्रसाद यादव को भी साल 2013 में चारा गोटाले पर दोशी ठड़ किया और उनकी इस दस्यता चलीगी इसी तरह जंता दल यूनाइटिड के जगदी शर्मा के चारा गोटाले में सज़ा हुई और उनकी जो है सदस्यता जो है नोकसा बाक्षी चलीगी अब्दुल्ला आजम की विदान सभा की सदस्यता सदा होने पर चलीगी उत्तर प्रदेश के विदाईक बीजेपी के विदाईक विक्रम सेनी की सदस्यता भी उनको सदा होने पर उनकी सदस्यता चलीगी अब राउल गंदी जी इसका जो है जूटा प्रचार प्रसार कर रहे हैं और तक्षियों के बबीत जो है वो बात कर रहे हैं जबकि एक अध्यादेश जो है जब उनकी सरकार यूपी की सरकार थी दो जाते रामे तो परधान मंत्री जी शिर्मान मनमोन सिंग जी थे उस टैम जो है यूपी सरकार जो है एक अध्यादेश लाई थी और उस अध्यादेश को जो है राउल गंदी जी ने भरी मैफिल में और प्रेस के लोगों के सामने जो है उसको फाड़ का जो है रग्दी की टोकरी में डाल जिया था जबकि वो अध्यादेश जो है अगर वो पास हो जाता उस टैम तो उनकी इस दस्यता जो है बच सकती थी लेकिन उनने उस अध्यादेश को अपनी ही पार्टी के अपनी ही सरकार के उस अध्यादेश को फाड़ के जो है उनने रग्दी की टोकरी में डाल दिया अब कॉंगर्स वाले जो है टिका टिपनी जो है अदालतों पर कर रही है नियाई पाली का पर कर रही है देश की नियाई पाली का और अदालते सबतंतर रूप से काम करती हैं इन पर किसी भी व्यक्ती अजेंसी का कोई प्रभाब ने पड़ता पूरे विश्व में भार्तिय नियाई पाली का और भार्त की अदालते सबतंतर रूप से काम करती हैं जिसकी प्रशंसा पूरा विश्व करता है कि भार्त की नियाई पाली का जो है सबतंतर नियाई पाली का है अब ये कॉंग्रिस पार्टी के मुठी बार नेता जो है मुठी बार लोग जो है लोगों को भरगला रहे हैं लोगों को भेका रहे हैं लोगों के साथ छल कर रहे हैं और अपने आपको जो है नयाय पाली का और कानून और सम्मिधान के ओग से अपने आपको उपर समझ लें और मैं इनको आगा करना चाहता हूं कि ये जो है इस तरह की घटिया पबिसिटी लोग पिलता से बाज आ जाएं नहीं तो आने वाला टाइम जो है दो हजार चोबी का जो है इनका जो है सुपड़ा साफ होने जा रहा है और ये गल्द प्रोपो कर रहे है नियाईपालिका के खिलाप तिपने कर रहे तो एक कोर्ट और कंटेंटक को भुखतने के लिए भी त्यार रहेैं ओनमयाञर्यक्ष्ट ओर आदालतों के खिलाप और नynहाय पाली के किलाप कोई दिस्टु नहीं कर सकता नियाईविद्र कानून सुप्रीम पर और नियाए पालिका पर टिपनिया करना छोड़ दे अना था इसका रिजेक्ट आने वाले समय में वो भुगतने के लिए त्यार रही है तो ये छोटी सी बाते में आपके साथ शेर करनी थी ताकि समाज में जो है एक मैसिज जो गल्त प्रोपोगंडाई नो नचलाय हुआ इसको जो है लोगों को ठीच तरह बताया जाए कि कानूर के अनुसार उसमें किसी भी पार्टी का लेने देने नहीं है कम्प्लेंट हुई अदालत में और अदालत ने फैसला हुआ अगर आप उस फैसले से सहमत नहीं है तो आपके पास ऑप्शन है आदालत में जाने का तो वो आदालत में जा सकते हैं ये कॉंग्रिसी बताएं कि उस फैसले के बिरुद हो कब अफील करने वाले हैं कब स्टे लेने वाले हैं उसको वो नजर अंदाज कर रहे हैं उस बात को वो कन्नी काट रहे हैं जबके आम जंता हमारी भोली बाली जंता जैसे कि इन्होंने हिमाचल में किया कॉंगर्स पाली उन्हें के छल के साथ सरकार बना ली तो मैं इन कॉंगर्सियों जो मुठी बर कॉंगर्सिय हैं उनको कहना चाहता हूँ कि वो दस ग्रेंटियां जो आपने बताई थी वो सिस्पेंड कर वाई है और स्टे लिया हुआ है आई कोर से वो पहले अपनी खैर मनाए तब जो है जाके वो टिका टिपनी करें अदालतों के ही सहारे पर उन्होंने अपनी सजा का स्टे लिया हुआ है और आज उन्होंने उस पर चुनाब भी लड़ा तो वो जो है अदालत प पर टी का टिपनी करना बंद कर दे अनाथा जो है इसके परिनाम घंबीर भुखने के लिए त्यार ने है वाचों का सबसे लोग प्रिये डिजिटल न्यूस मेडिया चलिए